नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Sarkari job sangam यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप नवोदय कक्षा छह की प्रवेश परीक्षा का Admit Card Kaise Download कर पाएंगे, जिसकी जो प्रवेश परीक्षा है उनतीस अप्रैल को होना है। अगर आपने अपने बच्चों का एडमिशन कक्षा छः में यानी कि नवोदय विद्यालय में करवाने के लिए फॉर्म भरा था तो अब जो है आप उसका Admit Card जो है डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दिया class six Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test 2023 admit card. तो Admit Card कैसे और कहां से डाउनलोड करना है इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, navodaya vidyalaya कक्षा छह का Admit Card डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर में गूगल खोल लेना है और सर्च बार में इस वेबसाइट का नाम टाइप कर देना है सरकारी संगम डॉट कॉम। यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर लिखा है सरकारी संगम डॉट कॉम। उसके बाद जैसे आप सर्च कराएंगे W W dot Sarkari Sangam dot com की जो वेबसाइट है आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल के आएगी। लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे आने के बाद में आपको यहाँ पे देख सकते हैं ब्लू कलर वाले बॉक्स में दिया है navodaya class 6 admit card अभी डाउनलोड करें। तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे फिर से एक नया पेज खुल के आएगा। इस पेज में आपको नीचे जाना है और यहाँ पे मिल जाएगा आपको डाउनलोड Admit Card का लिंक। इसी के सामने जो है क्लिक here यहाँ पे दिया है, तो आपको बस इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और जन्म तिथि डालना है और ये जो कैप्चा कोड यहाँ पे दिया है यानी कि जो अंक दिए हैं इन्हें अगर प्लस करके दिया है तो ऐड करके लिख देना है यहाँ पे इस वाले बॉक्स में और साइन इन के ऊपर क्लिक कर देना। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने रजिस्ट्रेशन नंबर तो मैंने डाल दिया, लेकिन जन्म तिथि आपको कैसे डालना है इसे बताने के लिए मैं यहाँ पे आपको फिर से बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे कैलेंडर खुल के आएगा और उसके बाद में फिर आपको यहीं पे ऊपर क्लिक कर देना है। सबसे पहले क्योंकि आपको ईयर सेलेक्ट करना है तो यहाँ पे 2011 है तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद जो भी मंथ है यहाँ से जनवरी फरवरी हाँ, जो भी है आपको उसे जो है यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे जुलाई है, उसके बाद में यहाँ से डेट यानी तीन जुलाई 2011 है, मैंने यहाँ से डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद इसे जो है ऐड करके लिखना है, तो यहाँ पे इसे ऐड करके कितना होगा यहाँ पे हम ऐड करके लिख देते हैं, तो चालीस बीस साठ नौ छः पंद्रह, तो यहाँ पे हो जाएगा सेवेंटी फाइव। उसके बाद में आपको क्या करना है, साइन इन के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे आप साइन इन के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आ जाएगा click here to download admit card का लिंक। आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपके मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर में Admit Card डाउनलोड होने लगेगा। और जैसे आप क्लिक करेंगे नीचे यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड हो गया है और पीडीएफ खुल के आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं सारा कुछ दिया है, रोल नंबर दिया है, एग्जाम किस सेंटर पे होगा, यहाँ पे कितने बजे से कितने बजे तक एग्जाम होगा, रिपोर्टिंग टाइम क्या है, नीचे इंस्ट्रक्शन कुछ दिए गए हैं, इसे आप पढ़ सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको navodaya vidyalaya class 6 का जो है Admit Card डाउनलोड करना है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा।